नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार के चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं और ये नतीजे महागठबंधन के लिए बेहद ही शर्मनाक है। जी हाँ, क्योंकि महागठबंधन का इस उपचुनाव में सुपड़ा साफ हो गया है। जिस belaganj पर तकरीबन चौंतीस सालों से सुरेंद्र यादव ने कब्जा जमाए हुए था, उसे भी जेडीयू ने ढहा दिया है। एनडीए में जश्न का माहौल है। आखिर जश्न हो भी क्यों ना, क्योंकि जिन चार सीटों पर उपचुनाव हुए उनमें से तीन सीटें महागठबंधन के पास था, अब चारों सीटें एनडीए के पास है। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी हैं। आइए इनसे समझते हैं कि आखिर कैसे एनडीए ने इतनी विशाल जीत की और 2025 के विधानसभा चुनाव को लेकर ये जीत क्या कुछ कहता है। सर
देखिए, आज विधानसभा की चार सीटों के जो रिजल्ट आए हैं, एक क्यास तो लग रहा था कि इस बार के उपचुनाव के नतीजे आएंगे तो उसमें अब सीटिंग गेटिंग शायद नहीं हो पाएगा। जो फीडबैक आप भी कई कंस्टिट्यूंसी में गए थे और इस पूरे चुनाव अभियान के दौरान कई बार आपने भी चर्चा की और आपने जानकारी दी, हमारे आरएडी के व्यूअर्स इसको जानते देखते भी रहे हैं कि किस तरह का संघर्ष है। नतीजा भी लगभग उसी के अनुरूप आया। ये उपचुनाव का नतीजा जो आपने ठीक ही कहा कि महागठबंधन का सुपड़ा साफ हो गया। महागठबंधन कहिए कि महाझटका लगा है। तीनों सीट जो थी उसकी तीनों सीट लूट गई, महागठबंधन लूट गया इस उपचुनाव में। और अब आगे ये यदि सेमीफाइनल कहेंगे तो फाइनल में जो सेमीफाइनल में सीट हार गई हो, अब चलिए कुछ कभी-कभी मैच होता है ना कि कुछ पिछले चुनाव कुछ अंक मिला होता है उस आधार पर अब फिर चुनाव होगा, महागठबंधन को फाइनल लड़ना है। लेकिन ये चुनाव का नतीजा तो सचमुच उसके लिए लेसनिंग है। ये अभी कारण की समीक्षा करनी होगी। एनडीए तो अपनी जगह जहां सब जगह उसकी जीत हुई, शानदार जीत हुई है। अब वही महागठबंधन के लिए जो उसका वोट समीकरण है, जाति समीकरण है, जाति समीकरण है, और इसी आधार पर मतदाताओं को गोलबंद करके कैंडिडेट दे करके चुनाव जीते जाते हैं। तो आखिर चौदह वर्षों से जहां सुरेंद्र यादव काबिज थे, वो सीट कैसे गंवा दिया राजद ने?
चौंतीस वर्षों से।
चौंतीस साल से।
जी जी।
अब बताइए, वो राज मध्य बिहार में belaganj की सीट अब सुरेंद्र यादव के लिए कहें, लालू यादव की राजनीति के लिए कहें, वो एक मजबूत सीट मानी जाती है। अब बोला इस बार उपचुनाव हुए, सुरेंद्र यादव ने वो सीट खाली की, खुद अभी जहानाबाद से एमपी हैं।
राजद ने उनके बेटे को टिकट दिया था कि भाई उसी हिसाब से प्रतिष्ठा की सीट बनाकर चुनाव लड़ा जाएगा, राजद लड़ेगा। वहाँ डॉक्टर विश्वनाथ थे, उनके सुपुत्र राजद के कैंडिडेट थे। अब दो यादव nitishkumar भी कब चुकने वाले थे। अब बिहार में जो उनको राजनीति के चाणक्य चाणक्य कहते हैं, वहाँ यादव कैंडिडेट ही दे दिया। पहले कुछ विवाद भी था कुछ कारणों से। आपको याद होगा कि एन आई एन आई ए का मनोरमा देवी के घर चुनाव के पहले रेड हुआ था, चार करोड़ कैश मिले थे लगभग। कारोबार है, खैर वो कोई एक अलग विषय है, लेकिन तब दे दिया कैंडिडेट वहाँ। अब मनोरमा देवी चुनाव लड़ी, वो बिहार विधान परिषद की सदस्य रही हैं, उनके पति भी वहाँ उस इलाके में विंदी यादव की एक पहचान थी, अभी दिवंगत हो गए हैं। अब इस दो यादव के बीच में लड़ाई, और तीसरा जो कैंडिडेट प्रशांत किशोर ने वहाँ एक मोहम्मद अमजद को कैंडिडेट बना दिया, मुस्लिम उम्मीदवार को। अब ये यही सवाल था वहाँ कि क्या होगा इस बार एम बाई का, तो वहाँ तो समीकरण ध्वस्त हो गया। लालू यादव के यादव उम्मीदवार हार गए और nitishkumar की यादव उम्मीदवार जीत गई, और मुसलमान साथ नहीं दिया राजद का, तो एम बाई समीकरण ध्वस्त हो गया।
ये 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 जी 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 ये भाई समीकरण ध्वस्त हो गया, मतलब कि न सिर्फ मुसलमानों ने बल्कि यादवों ने भी लालू यादव का साथ छोड़ दिया।
फिर यही तो नतीजा दर्शा रहा है, यही मैं कह रहा हूँ आपसे कि एम बाई समीकरण जो था, लालू यादव 1990 से बिहार की राजनीति के धुरी हैं, चाहे सत्ता में रहें या विपक्ष में रहें। और एम बाई जिसको कहते हैं यादव मुस्लिम, साढ़े चौदह परसेंट बिहार में यादवों की आबादी है और अठारह परसेंट मुसलमान हैं। और ये अभी तक के पिछले सारे चुनाव में यही एक रिकॉर्ड रहा है, नतीजे भी उसी अनुरूप आ रहे हैं। लेकिन वो कौन सा कारण है जो लोकसभा के चुनाव में भी राजद को एक झटका लगा था कि भाई मुसलमान नाराज हो गए हैं यादव से, अब उनका मोह भंग होता दिख रहा है। अब प्रशांत किशोर ने इसको थोड़ा और जो कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, दो साल से जो उनका अभियान चल रहा था, जन संवाद कार्यक्रम, जन स्वराज कार्यक्रम अभियान, और उसके बाद जो उन्होंने दो अक्टूबर को पार्टी बनाई तो कहा भी था कि भाई देखिए बिहार विधानसभा का जब हम चुनाव लड़ेंगे तो राजद के लिए बस इतना ही करना है कि राजद के लालटेन से तेल निकाल देना है, मतलब यादव माइन, माइनस मुस्लिम, तो फिर राजद की उस लालटेन में लौ नहीं रहेगी, तो हमें से मुकाबला होगा nitishkumar का। अब belaganj की सीट में देखिए, भले जन स्वराज पार्टी चारों सीट के लिए लड़ी, और इस बार तो ठिकाने लग गया जन स्वराज का भी, आप ये कह सकते हैं, इसलिए कि चुनाव में हार और जीत होती है। अब कोई तीसरे स्थान पर यदि चला जाए, भले उसके कारण किसी की हार हो जाए, तो उसको तो रनर विनर नहीं कहा जाएगा ना। तो जन स्वराज को राजद को हराने का श्रेय मिलेगा, जीतने का तो श्रेय नहीं मिला कहीं भी। जन स्वराज दूसरे स्थान पर नहीं है। दो सीट बीजेपी जीत ली, एक सीट जदयू, और जीतन राम मांझी imamganj में अपनी प्रतिष्ठा बचाने में सफल रहे हैं। तो ये नतीजा जो दर्शाता है।
बिल्कुल, तो तो बिल जी जी
ये नतीजा दर्शाता है कि महागठबंधन के लिए अब आगे की राह और कठिन है। जब अपना कोई किसी का कोर वोट बैंक ही घिसकने लगे और नतीजा इस रूप में आने लगे कि अपनी सीट गंवानी पड़े कि वो न महाराजगंज बचा पाए, ये belaganj बचा पाए और न ramgarh बचा पाए। ramgarh की हार को मैं राजद की दृष्टि से शर्मनाक हार मानता हूँ। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष लंबे काल से जगदानंद सिंह हैं और उनके ये उनकी पारिवारिक सीट बनी हुई है। उस सीट से फिर जगदानंद सिंह के छोटे बेटे लड़ रहे थे, अभी उनके एक बेटे हैं जो अभी वहीं से एमपी हो गए हैं बक्सर से, उन्हीं खाली की और सीट चुनाव हो रहा था। तो ये सिर्फ जगदानंद सिंह की हार नहीं है, लालू प्रसाद की, tejashwi yadav की भी हार है वहाँ बड़ी। और तब जबकि वहाँ यादव कैंडिडेट बीएसपी का था, अंबिका यादव एक समय उनके भतीजा सुशील यादव, और वो मुख्य मुकाबला में सेकेंड फर्स्ट रहा। बीजेपी भले जीत गई लेकिन मुकाबला में बीएसपी से मुकाबला था वहाँ,
यानी कि राजा रा, rjd तीसरे नंबर पे ramgarh में रही और एक तरह से कहें कि बीएसपी वर्सेज बीजेपी का मुकाबला था ये।
बिल्कुल बोलो, एक, एक नहीं, यही मुकाबला ही था। और जैसे पिछले चुनाव में 2000 कम वोट से हार जीत हुई थी ना ramgarh में, राजद की जीत भी हुई थी बहुत कम वोट से। इस बार भी बीजेपी जीती है कम ही वोट से, वो 2000 से कम ही वोट में हार जीत हुई है। लेकिन राजद मुख्य मुकाबले से बाहर लगातार हर फर्स्ट राउंड से लेके और 12, 11, 13 जो भी राउंड चुनाव हुआ, गिनती हुई, उसमें राजद कभी कभी मुख्य मुकाबले में आया नहीं, ना सेकंड नहीं बना, वो थर्ड ही रहा आउट ऑफ।
जी जी। ramgarh की हार को आपने rjd के लिए बेहद ही शर्मनाक बताया, tejashwi yadav के लिए, लालू यादव के लिए और जो दूसरे बड़े नेता हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, उनके लिए, क्योंकि उनके बेटे वहां से चुनाव मैदान में थे और पूरी पार्टी वहां जो है कैंप की हुई थी, तमाम ताकत rjd ने झोंक रखी थी, बावजूद इसके हार जाना ये दर्शाता है कि rjd हाँफने लगी है। आने वाले 2025 के विधानसभा चुनाव में उसका दम पूरी तरह उखड़ उखड़ जाए तो इसमें ये कहने में कोई संकोच की बात नहीं होगी।
देखिए, आगे की राह इसलिए मैंने बात कही अभी कि साल भर है अभी, कि साल भर में अपने को कितना राजद कैडेट करता है, ये एक बड़ा सवाल है। इसलिए कि जब कोई कोर वोट बैंक में ही भी खराब दिखने लगे, सेंधमारी करने वाला आदमी सेंधमारी करने में सफल हो जाए तो फिर तो भविष्य जो है उस पर तो एक सवाल उठेगा नहीं। आज उसी तरह से देख लीजिए, भोजपुर ज़िले की जो सीट है tarari, वो वहाँ माले का मजबूत गढ़ समझा जाता है और माले वहाँ इस बार हैट्रिक लगाने की तैयारी में थी।
लोकसभा के चुनाव में तो माले की शानदार जीत हुई थी। काराकाट लोकसभा सीट और आरा दोनों नेबरिंग इलाका है, दोनों सीट, ये वही इलाका है। आप याद करें, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो पिछला या लोकसभा के चुनाव में जो बिहार में चालीस सीटें हैं, तो इसी मध्य बिहार में जो चौदह सीटें हैं उसमें सात सीट पर जहां महागठबंधन की जीत हुई थी, वो यही इलाका था। और इस इलाके में माले की हार को भी मैं मानता हूँ एक करारी हार है उसकी, कि माले अपनी tarari सीट हैट्रिक लगाने की बात तो छोड़ दीजिए, बचा नहीं पाई और भाजपा जीत ली वहाँ।
जी जी जी।
सुनील पांडे के रूप में एक इलाके का सशक्त नेता कहिए, उम्मीदवार के रूप में कि टिकट उनके नहीं उनके बेटे को दिया। और इस चुनाव में जो नतीजे सामने आए हैं वो ये दर्शाता है कि माले की भी आखिर हार क्यों हुई।
जी।
राजू यादव के कारण हार हुई, इसलिए कि राजू राजू यादव उनके कैंडिडेट थे, कि और भी क्या कारण थे, कहाँ कमजोरी हुई।
बिल्कुल। कहाँ? ये भी कहा जा रहा है सर कि जो चारों सीटों पर हार हुई है उसकी बड़ी वजह जो है वो rjd के रणनीतिकार हैं संजय यादव और मनोज झा, क्योंकि ये दो ऐसे शख्स rjd में एक नेता के तौर पे अपने आप को एस्टेब्लिश किया है जो कि चलने नहीं देते, आम कार्यकर्ताओं की पहुंच tejashwi yadav तक नहीं है। अगर लोग उनसे मिलना चाहते हैं तो भाया संजय यादव, भाया मनोज झा ही tejashwi yadav से आप मुलाकात कर सकते हैं, अन्यथा आप मुलाकात नहीं कर सकते। क्या इसका भी इम्पैक्ट पड़ा है?
नहीं नहीं, देखिए अभी राजद कैसे चल रहा है और किन सलाहकारों के की सलाह से तेजस्वी की राजनीति चल रही है, ये उनका अपना पर्सनल स्टॉक है। इसका लाभ हानि उन्हें लाभ भी हो हानि हो वो अपनी जगह है। जो उन्हें रणनीतिकार है, अरे राजद का तो सच पूछिए जनाधार है। कौन सी रणनीति भाई, लालू यादव ने इतने साल तक राज किया, पंद्रह साल तक, अभी तो नब्बे से लेकर अभी तक जब वो राजनीति की तो कोई कुछ किया नहीं, संगठन बना क्या उस हिसाब से संगठन आदि, हाँ मास सपोर्ट है लालू यादव का, और सबसे बड़े आज भी क्राउड पुलर हैं। विरास
मां सपोर्ट यानी यादव का सपोर्ट है, आप यही कहना चाहते हैं?
देखिए जनता भी यादव यादव और मुसलमान जनता नहीं है क्या?
हम्म।
हम उसको कास्ट और कोई रिलीजन के हिसाब से नहीं सोचे। आखिर जिसको चौंतीस पैंतीस परसेंट, हाँ हाँ बिल्कुल, तो यही मैंने आपसे कहा कि जो चुनावी रणनीतिकार हैं वो रणनीति से तो पार्टी चल ही नहीं रही है।
वही तो मैं कह रहा हूँ कि ये ये भी बटने लगा है अब। हम्म
जिस पार्टी में कार्यकर्ता और विधायक भी अपने नेता का करीबी, कौन सी रणनीति हो सकती है? ये तो कहिए कि सलाहकार मंडली डुबा रहा है। यदि सलाह लेकर तेजस्वी चल रहे हैं तो इसे नुकसान लालू यादव की विरासत संभालने के लिए लालू यादव के पद चिन्हों पर चलना होगा। ये यदि उनके सलाहकार मंडली इस तरह का सलाह दे रहे हैं कि आप किससे मिलिए और नहीं मिलिए और बिल्कुल नहीं मिलिए, और जब चुनाव हो तब जाइए, सेशन हो तो गायब रहिए, ऐसे राजनीति होती है क्या?
हम्म
दिव्य लालू यादव की राजनीतिक विरासत संभालने के लिए भी मेहनत करनी हुई। लालू यादव ने संघर्ष से ये सब कुछ हासिल किया है।
जी जी।
आज जो पहचान है बिहार के सबसे बड़े क्राउड पुलर नेता के रूप में उनकी पहचान है। तो ये सारा चीज़ जो है, अब आप जो अभी tejashwi yadav की जिन सलाहकार मंडली में जिन नामों की चर्चा की, ठीक है, वो संसद में मेंबर हो गए, कोई लोग राज्यसभा के मेंबर tejashwi yadav ने लोगों को बनाया अपने वैसे सलाहकारों को, वो लेकिन घर के अंदर कोई देखिए चुनाव के लिए कार्यक्रम तय करना, फंडिंग की व्यवस्था करना, ये सारी बातें हो सकती है, लेकिन राजनीति के रणनीतिकार यदि ऐसे लोग हैं और जो नतीजा सामने नहीं,
नेता का लगाम कोई खींचने लगे तो फिर मामला इसी तरह के नतीजे आएंगे।
इसलिए मैंने कहा कि अभी साल भर और है ये महागठबंधन के लिए। बिहार की चार सीटों के ये चुनाव में जिस ढंग से लूट गया महागठबंधन, महागठबंधन का खाता खुला नहीं, खाता बंद हो गया। ये जो स्थिति आई है कि राजद की वो दो सीटें जो कोई उम्मीद नहीं कर सकता था, ये करना चाहिए कि हाँ belaganj राजद नहीं जीते और ramgarh की सीट बचाना नहीं पाए, तो ये तो
rjd के सभी नेता ये शोर मचा रहे थे, कह रहे थे, दावे कर रहे थे कि हम imamganj जीत रहे हैं और इम-, imamganj में भी उनकी लुटिया डूब गई।
नहीं, ये चुनाव के पहले तो दावा करना ही चाहिए ना, कोई चुनाव लड़ता है।
नहीं, दावा करना बिल्कुल सही है कि दावा तो हर कोई करता है, लेकिन जिस तरह से ये हवा थी कि rjd इमा-, imamganj इस बार जीत जाएगी और वहाँ भी हार गई, तमाम समीकरण बैठाने के बावजूद, कैंडिडेट चुनने के बावजूद और कई बार tejashwi yadav के सभा होने के बावजूद हार जाना, तो वहाँ से भी ये संदेश मिल रहा है कि मुस्लिम और यादव वोट जो है rjd के खाते से।
हाँ देखिए belaganj की सीट कितना महत्वपूर्ण सीट थी, इस आप इसी से समझिए कि लालू जी महागठबंधन की चार सीट थी, चारों जीतनी थी। लालू जी belaganj गए, वहाँ उन्हें स्वाभाविक की, तेजस्वी वहाँ कैंप किए, ओसामा को भी ले गए, साहबुद्दीन के बेटे भी गए वहाँ, और तो भी सीट हाथ में नहीं आई, मुसलमान नहीं हुए मुखातिब। आपको याद होगा ओसामा की बैठक में जब ओसामा ने कहा कि भाई कुछ गलती हो गई है तो माफ़ कीजिए, तो किसी ने वहीं खड़े होकर कही हुई गलती माफ़ योग्य नहीं है, तो वहाँ कुछ हंगामा बैठक में भी हो गया था। तो कुल मिला जुलाकर कितनी, कितना महत्वपूर्ण वो चुनाव, उपचुनाव में belaganj की सीट बनी थी राजद के लिए, तब भी हाथ में नहीं रही, रही सीट, और वहाँ उसको जदयू ने छीन लिया। अब उसी तरह से दो सीटें राजद से एक, एक सीट और एक सीट माले से बीजेपी ने सीट ली। तो ये उपचुनाव में तो सचमुच में इसको आप मानेंगे। और फिर अगला चुनाव जहाँ जदयू, बीजेपी, मांझी, upendra kushwaha, अभी सारे लोग जुट गए हैं, फिर चिराग भी, अब चिराग का बिहारी फर्स्ट और बिहार फर्स्ट की जगह अब नीतीश फर्स्ट करेंगे, वो करना है उनको, इस गठबंधन में रहना है, केंद्र में मंत्री हैं।
जी बिल्कुल। आ, आ, आप इसे कैसे देख रहे हैं कि जिस तरह से उपचुनाव के पहले सीएम नीतीश ने मुख्यमंत्री आवास में एनडीए की बैठक बुलाई और उस बैठक में जीत पर मंथन एनडीए के नेताओं ने किया, उसका कितना असर मानते हैं इस उपचुनाव?
देखिए, बैठक हुई, बैठक में एक संकल्प लिया गया, संदेश दिया गया कि हम लोग को एकजुट रहना है। तो उस बैठक में तो एक तो न मांझी गए थे और न चिराग गए थे, और खासकर imamganj में जो चुनाव हुआ उसमें चिराग गए ही नहीं वहाँ। तो उस एकजुटता का संदेश और संकल्प का तो सच पूछिए पंक्चर हो गया imamganj में। जो चिराग नहीं गए, चिराग और सब जगह गए, झारखंड गए, बिहार के बाहर भी गए, कुछ चिराग कह रहे थे, और दावा भले कर रहे थे, लेकिन चिराग क्यों नहीं गए। अब वो एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था दलित आरक्षण में कि भाई कोटा विदिन कोटा, उस पर दोनों नेता की दो दो ध्रुव पर थे। वहाँ जहाँ जीतन राम मांझी सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का समर्थन कर रहे थे जोरदार तरीके से, और उसी तरह से चिराग जमकर विरोध कर रहे थे, यहाँ तक कि विपक्ष के भारत बंद का भी समर्थन कर दिया था चिराग।
हम्म।
तो इसलिए हम लोगों ने तब भी एक चर्चा की थी और कहा था कि एनडीए में ऑल इज़ नॉट वेल, लेकिन नतीजा तो जो आया है वो तो अब जो बैठक nitish kumar ने की थी, जो संकल्प संदेश था उसी के अनुरूप आया है।
जी।
और ऐसी एकजुटता सचमुच अब तो खासकर जदयू के अध्यक्ष मुख्यमंत्री nitish kumar ने ये एक रणनीति ही बनाई है कि भाई आने वाले दिन में हम सब महागठबंधन के सभी साथी को एकजुट रखना है, एक, एक कार्यक्रम करना है। जिले में कोई नेता जाएगा तो सब पार्टी के लोगों से वहाँ बैठक करेगा और संगत पंगत करेंगे, जो लोग जनता दल यू से पहले पुराने साथियों को साथ करेंगे।
जी जी।
ये सब अब तरह की, इसलिए कि चुनाव तो nitish kumar के चेहरे पर ला जाना है। और फिर दसवीं के बाद ग्यारहवीं बार nitish kumar ही मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, तो उन्हें तो और कड़ी मेहनत करनी होगी। नतीजा तो अभी जिस ढंग से पक्ष में आया है।
हाँ, हाँ, सर जिस तरह से जिस तरह से सीएम नीतीश एक्टिव हैं और अगर प्रतिपक्ष के नेता tejashwi yadav की तुलना उनसे की जाए, उम्र सीमा को लेकर की जाए कि दोनों के उम्र में काफ़ी अंतर है, बावजूद उसके सीएम नीतीश काफ़ी एक्टिव हैं, तो ये क्या दर्शाता है कि जो प्रतिपक्ष के नेता tejashwi yadav हैं वो अपने करियर को लेकर सीरियस नहीं हैं या सिर्फ बैसाखी के सहारे रणनीतिकारों के सहारे चलना चाहते?
देखिए, अभी भी मैं tejashwi yadav को लालू जी के बेटे हैं और ये उनका सौभाग्य है कि लालू जी की विरासत संभाल जरूर रहे हैं। लालू जी जब जेल में थे, अस्वस्थ थे, तो पिछला चुनाव में अकेले चुनाव, उसमें लालू जी नहीं थे, तो नतीजा आया तो लोग कहने लगे भाई ये tejashwi yadav के पराक्रम का फल है।
जी जी। हम्म।
लेकिन मैंने आपको कहा वो चिराग इफेक्ट था, ये एक गलत आकलन था।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
ये वैसा ही जैसे 2015 के चुनाव में जब nitish kumar और लालू यादव साथ लड़े थे तो कह रहे थे कि ये प्रशांत किशोर के कारण जीत हो गई है, तब भी हम लोग ये मानने को तैयार नहीं कभी हुए।
rjd
आज भी नहीं मानते हैं वो लालू जी और नीतीश जी का एक होने का, पिछड़ों की गोलबंदी एक होने का वो असर था।
असर था।
आज वो पिछड़ों की गोलबंदी टूट जाएगी जो टूट चुकी है, जब लालू नीतीश अलग हैं। और यही तो स्ट्रेटजी है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि nitishkumar का नेतृत्व भाजपा के लिए मजबूरी है। आप यदि लालू यादव को राजनीतिक हाशिए पर रखना है तो नीतीश को साथ रखना बीजेपी की मजबूरी है। आज भी नीतीश जी का कोई यदि नेतृत्व में उनके चेहरे पर बीजेपी चल रही है, चुनाव लड़ती रही है, तो कारण है कि बीजेपी के पास न तो कोई अपना चेहरा है और अकेले अपने दम पर वो सत्ता में भी नहीं आ सकती है।
जी जी।
इसको भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व भी बखूबी समझता है। और दरवाज़ा बंद रहने की बात करते करते भी नीतीश जी जो मुखातिब होते हैं तो दरवाज़ा यूं ही अचानक तुरंत खुल जाता है, गले लगा लिया जाता है।
जी जी जी।
ये यही राजनीति है। वो मैं आज की तारीख में बिहार की राजनीति में वही बात लालू जी के लिए भी है कि अभी लालू जी नीतीश जी मिल जाएं तो फिर अभी सत्ता में सहभागी राजद हो जाएगी।
जी जी।
राजद को अकेले सत्ता में आना
असंभव।
असंभव तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन इतना कठिन है जो ये उपचुनाव का नतीजा बता रहा है कि आप चार तीन तीन सीट खुद नहीं बचाएंगे तो फिर तो अभी बड़ी चुनाव होगा।
ये तो कह सकते हैं कि मुश्किल नहीं, नामुमकिन नहीं तो मुश्किल ज़रूर है।
अत्यंत मुश्किल और कठिन है। अब अभी तो यही कहेंगे, इसलिए मैंने कहा कि अब इस उपचुनाव के नतीजे के बाद एनडीए को तो बल्ले बल्ले है, नेचुरल है कि nitishkumar के लिए अब इससे और क्या होगा कि भाई सेंट परसेंट स्ट्राइक रेट। जैसे लोकसभा के चुनाव में एनडीए के लिए यूपी और महाराष्ट्र निराश कर गया, लेकिन बिहार ने संभाला बहुत हद तक कि 40 में 30 सीटें दी।
बिल्कुल सर, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि tejashwi yadav के लिए क्या संदेश है इस उपचुनाव के नतीजे से, और जैसा कि मैंने कहा कि क्या जिस तरह से tejashwi yadav, आपने भी कहा कि वो विधानसभा में नहीं जाते हैं और जो भी करते हैं अपने मतलब हिसाब से करते हैं, जनता के हिसाब।
देखिए, तेजस्वी tejashwiyadav ने जो अभी लोकसभा चुनाव के पहले कहा था कि हम पार्टी को ए टू जेड बनाएंगे, ये सिर्फ एम वाई नहीं है, यादव मुस्लिम नहीं है, और इसमें जो कहा था कि भाई हम एक और कहा था कि भाई पिछड़ा दलित, जिस तरह से अखिलेश ने कहा है पीडीए वाली बात, उस तरह से हम अगड़ा पिछड़ा गरीब सबको एकोमोडेट करेंगे, सबको साथ लेकर चलेंगे। ये सिर्फ कहने से नहीं चलेगा, कथनी और करनी, एक तो ये बात है। और दूसरी बात है कि खुद भी अब राजनीति में टाइम दिया जाता है, जनता के बीच जाना चाहिए। आप ये यात्रा करके भी सत्ता में तो रहता है तो चलिए nitishkumar जिलावार पूरा सत्ता का वो 215 करोड़ रुपया खर्च करने का अभी एक प्रारंभिक अनुमान है और कैबिनेट स्वीकृति भी दे दी कि nitishkumar जिला का दौरा करेंगे तो 215 करोड़ खर्च होंगे। तो तेजस्वी भी मुद्दों की कमी थोड़े बिहार में है।
हम्म, हम्म।
आज जिन समस्याओं से जनता जूझ रही है उन समस्याओं को लेकर उसकी आवाज़ कौन बनेगा? उसकी आवाज़ विपक्ष को बनना चाहिए।
आज आप देख लीजिए ना, शिक्षक जिस ढंग से अभी तो सब कुछ मुद्दा भी बनवाया nitish kumar ने और मुद्दा को संभाल भी लिया nitish kumar ने। विपक्ष कहाँ बैठा रहा अभी आपने देखा कभी? विपक्ष को साथ सर्वे हो रहा है। अब जमीन सर्वे पर जो कुछ राजद ने एक बयान हो गया सिर्फ, आप चाहे वो अब स्मार्ट प्री पेड मीटर पर एक धरना हो गया, बस एक दिन का हो गया। राजनीति में कुछ विपक्ष को भी अपने कार्यक्रम में अभियान में कंटिन्यूटी रखनी होती है। तभी लालू प्रसाद या अब हम कर्पूरी ठाकुर जी को याद करते हैं, उन्होंने सुशील मोदी ने भी इसको बहुत हद तक, एक तो सुशील मोदी ने बहुत डेप्थ तक नॉलेज रखते थे, उनके पास आंकड़ों का ये सब कुछ का रहता था। और विपक्ष का नेता तो कहीं कोई इस तरह की बात होती है जिससे सरकार को घेरा जा सकता है, तो सरकार के पहुंचने के पहले विपक्ष के नेता को पहुंचना चाहिए। इसलिए जो बात आपने कही है कि tejashwi yadav को खुद एक कड़ी मेहनत करनी होगी और इस नतीजे के बाद निश्चित रूप से आत्ममंथन तो करना ही ना होगा। आदमी हार के कारणों की समीक्षा करता है। अब यहाँ राजद के अध्यक्ष अपनी सीट नहीं बचा पाए तो समीक्षा कौन करेगा? वो पार्टी के लिए कितना बड़े एसेट हैं तो बनने के बाद अभी तो राजद का कार्यालय जो है ना वो सरकारी कार्यालय बन गया है, वो उसी हिसाब से समय से खुलता है और ताला बंद रहता है वहाँ।
आ, आपको ये लगता है कि मतलब जिस जी जी
वहाँ
जगदानंद को जो जगदानंद सिंह हैं, rjd के प्रदेश अध्यक्ष हैं, इस शर्मनाक हार के बाद उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए।
अभी तो देखिए उनको क्या करना चाहिए और राजद को उनके साथ क्या करना चाहिए। और वो तो इस्तीफे की बात बहुत दिन से चल रही थी, तो इस्तीफा दे देंगे और फिर छोड़ देंगे, तो उनको क्या करना चाहिए उन पर है। हम लोग कौन होते हैं सलाह देने वाले? मैंने तो आज जो लोग नतीजे सामने आए हैं उसमें वो पार्टी के लिए निश्चित रूप से एक संसदीय लोकतंत्र में मजबूत विपक्ष भी चाहिए और संगठन में कौन क्या दायित्व संभालेगा, किसको क्या करना चाहिए, ये उस पर छोड़िए। हम आप मीडिया के लोगों को, हम तो एक जो सामने तस्वीर दिखती है उसको उस रूप में देखते हैं।
तो उपचुनाव में rjd का खाता ही नहीं खुला, बल्कि खाता पूरी तरह बंद हो गया और ये 2025 के लिए अच्छा संकेत नहीं है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार जरूर दें। धन्यवाद।